नवरात्री के नौ दिनों में शक्ती की देवी माद्दुर्गा के नौ अलग-अलग स्वरूपों की आराधना की जाती है। हिंदु मानिताओं के अनुसार घट स्थापना के साथ नवरात्री का आरंप किया जाता है। तो आखिर कब है घट स्थापना के शुप मुहुर्द जानिये इस रिपोर्ट में शार्दी नवराद में घट स्थापना अमरत और सरवार्थ सिद्धी योग में होगी इस बेच अमरत्व सरवार्थ सिद्धी और रवी योग का सहिएोग बन रहा है जूतिशी पंडित रामचंदर शर्मा वैतिक के मुताबिक प्रथम नवरात्र पर घट स्थापना ब्रम्ह मुहुर्त में और उसके बाद सुबह साड़े छै से साथ बची तक होगी इसके बाद 9 से 12 के बीच घट स्थापना की जा सकती है आशे शारदी नवरात्र का प्रारंब हो रहा है अस्त नक्षत्र का संयोग कंण्या राशी का चंद्रमा कंद्या राशी का सूर्य सरवार्त सिध्धियोग अम्रसिधियोग में माभगवती दुरगा हाती पर सवार होकर भक्तों को आशीज प्रदान करने आशिरवात प्रदान करने के है तू शारदी नवरात्र में पधार रही है इस वर्षव नवरात्र पूरे नो दिनों के हैं रविवार से नवरात्र का आरंभ होगा और सोमवार परियंत जो है नवरात्री पर वो जो है रहेगा आज शुब महुर्त में ये ब्रह्म महुर्त में आप घटस्थापना कर सकते हैं या प्रातव छे से साड़े साथ में घटस्थापना कर सकते हैं या नो से बारा ये जो समय है लाव और अमरत की वेला का समय है इस समय घटस्थापना करने से मा का आशीश प्राप्त होता है, मा की क्रपा प्राप्त होती है, नवरात्र में घटस्थापना अखंड दीव साधना का विशेश महत्व है, वेसे धर्मशास्त्रों में 40 नवरात्रियों की विवस्था की गई है, उसमें से 4 नवरात्र प्रमु स्पिनव通 रहे हैं यह गुप्त न्वरात्र है शारदी ने र था श्रदरित्व में जो न्वरा प्right रिप्रारंभ होती है वह शारदी नावरात्र के एलाम से जानी जैती है इस वर्ष शारदीम रात का आरंभव आज जो है 29 सितंबर सिहारद से प्रारंभ रहा है छे अक्टूबर को महास्टमी का पर्व है उस दिन दुर्गा सब्तशती के साथ सो महामंत्रों से मा का हवन होगा महाकाली महालक्षमी और महासरस्वती का अस्तवन होगा वही साथ अक्टूबर महानवमी को जो है इस पर्व का समापन होगा महानवमी के साथ महानवमी को विशेष श्रंगार पूजा और अर्चन करने का विधान है वही महानवमी के दिन जो है कुल देवी और कुल देवता का पूजन अपनी अपनी कुल परंपरा के अमसार किया जाता है इस वर्ष जो है वर्षों बाद पूरे नो दिनों की नवरात्रियां उपस्तित हुई है नवरात्र में उपवास करने का विधान है दुर्गा सप्षटी का पाड़ करने का विधान है नवान मंत्र के जब करने का विधान है रामचरित मानस के नवहन पारायन का विधान है नव दिनों तक नव दुर्गाओं की साधना क्रम शह शैन पुत्री से लगा कर मा सिद्धिदात्री तक क्रम सह नव दिनों तक करना चाहिए विश्चित रूप से मा भगवती का आशीष और आशिरवात इन नवरात्रों में आप सभी को मिलेगा नवरात्री में घटस्थापना शुम महोर्त में करें शुम महोर्त मेंने आपको बताया है परातङौं 6-6.75 तक भी आप कर सकते है ब्रहम महोर्त में भी कर सकते है इस नवरादी में पूरे नौ दिनों तक माता की पूजा अर्चना की जाएगी एक बेदिन का शय नहीं है देवी का आगमन हाथी पर होगा और वापसी घोडे पर हाथी पर देवी के आगमन को सम्रध्धी प्रदान करने वाला बताये जा रहा है यूरो रिपोर्ट, एपी न्यूस है दौर